Now we will see the Key Principles introduced by UNICEF. इनका सबसे पहला असूल तो है human rights and evidence based approach. सबसे पहले तो वो ये कहते हैं कि भाई तमाम ममालिक अपने अपने बच्चों के बारे में मालूमात इकट्ठी करें कि उनको कहाँ कहाँ पे परेशानी का सामना है, कहाँ उनके हकूक़ को वायोलेट किया जा रहा है, वो डेटा इकट्ठा करें, मालूमात लें और फिर उसके मुताबिक अपनी पॉलिसीज़ जो हैं वो जनरेट करें ताकि जहाँ पर ज़रूरत है उन बच्चों को तवज्जो दी जा सके। सो, सबसे पहले इसमें जेंडर का मसला है। अब जेंडर ये है कि जहाँ जेंडर इनइक्वालिटी है, बच्चियाँ जो हैं बच्चों के मुकाबले में अगर उनको कम उनके हकूक़ दिए जा रहे हैं या उनको नेगलेक्ट किया जा रहा है, जैसे अमूमन बच्चे भी लड़के भी नेगलेक्ट होते हैं, लेकिन अगर जेंडर की वजह से लड़कियां ज़्यादा नेगलेक्ट हो रही हैं या उनको ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा है तो उसके ऊपर तवज्जो दी जाए और उनको बराबर के हकूक़ मिले और इस तरह के हकूक़ मिले कि जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत है उसको वो मुहैया किया जाए, ख्वाह वो खुराक हो, ख्वाह वो तालीम हो, ख्वाह वो उनकी सेहत की सहूलियात हों। फिर है जी इक्विटी। इक्विटी हमें ये बताती है कि देखिए दुनिया में सब बराबर नहीं है ना, हम हम रेस के हिसाब से, क्लास के हिसाब से और वेल्थ के हिसाब से किसी भी तरह एक से दूसरा बंदा मिलता नहीं। तो जब हम इतने अलग हैं तो हमारी ज़रूरियात भी अलग हैं और हमारे मसाइल भी अलग हैं। तो यूनिसेफ ये असूल बताता है कि आपको जहाँ जहाँ जिस जिस चीज़ की लोगों को ज़रूरत है उसको ख़ास तौर पे मुहैया करने की ज़रूरत है। अब देखिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं, मेंटल एबिलिटीज़ में या फ़िज़िकल एबिलिटीज़ में कोई कमी कोताही रह गई अल्लाह की तरफ से, तो वो ज़ाहिर है उनको उसका ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है और उनको और तरह के इदारों की और और तरह की तालीम व तरबियत की ज़रूरत है। फिर ये कि कुछ लोग जो बिल्कुल रिमोट एरियाज़ में हैं, हमारे मुल्क में जो गुर्बत से की लाइन से कम लोग ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, उन तक वसाइल पहुंचाने की ज़रूरत है, उनके लिए पॉलिसीज़ बनाने की ज़रूरत है। तो वो ये कहते हैं कि जिसको ज़रूरत, जितनी ज़रूरत है उस पर तवज्जो दी जाए, ना कि सारे वसाइल अमीरों पर और अमीरों के बच्चों पर सर्फ कर दिए जाएं। देन नर्चरिंग केयर। देखिए पहले दिन से जब बच्चा दुनिया के अंदर आता है तो उसकी बेशुमार ज़रूरियात हैं, उसको वहीं से केयर की ज़रूरत है। उसकी माँ उसकी बेहतरीन केयर करे, माँओं को फैसिलिटेट करना, माँ को अवेयरनेस देना, जैसे फीड करने के बारे में बताना, जैसे कौन सी खुराक छोटे बच्चों को दी जाए, जैसे उनको टॉयलेट ट्रेनिंग कैसे दी जाए और घर में और क्या डिसिप्लिन सिखाया जाए। तो ये सारी चीज़ें वो कहते हैं कि आप शुरू से ही जब उनको नर्चर कर रहे हैं, चाहे वो फिज़िकल कर रहे हैं, चाहे वो स्पिरिचुअल कर रहे हैं, मेंटली कर रहे हैं, हर तरह से आपको उनके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है और माओ को सीखने की ज़रूरत है कि बच्चों की तरबियत कैसे की जाएगी, उनको पाला कैसे जाएगा। देन फैमिली बेस्ड केयर, कि पूरा ख़ानदान किस तरह से बच्चों को तवज्जो दे। जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि अगर हम वालिद को भी ये फ़राइज़ सौंपें कि वो छोटे बच्चों की तरबियत में हिस्सा लें, तो बच्चों की बड़ी हमा जहत शख्सियत बनती है, वो एक बैलेंस्ड पर्सनालिटी बनते हैं, एक मुतवाज़न शख्सियत बनते हैं कि उनको लगता है कि उनको पूरी फैमिली की सपोर्ट जो वो हासिल है, ख्वाह वो उनके पेरेंट्स हों, ख्वाह वो उनके एक्सटेंडेड पेरेंट्स हों या उनके सिबलिंग्स हों। तो एक पूरी नेबरहुड भी हम बना सकते हैं, उनके इर्द गिर्द की जो इमीडिएट कम्युनिटी है वो भी उन बच्चों की नर्चरिंग में हिस्सा ले। सो चाइल्ड पार्टिसिपेशन, अब इसमें यह भी है कि बच्चों की पार्टिसिपेशन हो, उनके इंटरेस्ट को जो है वो केटर किया जाए, उनकी ज़रूरियात को केटर किया जाए, उनकी भी शख्सियत है, वो साल दो साल से ही अपने आप में बताना शुरू कर देते हैं कि उनको क्या पसंद है क्या नापसंद है, तो उनको भी अकोमोडेट किया जाना चाहिए। देन मल्टी सेक्टर अप्रोच, अब वो यूनिसेफ का ख्याल है कि किसी एक सेक्टर पे काम करना काफ़ी नहीं है। जैसे हम अभी बात कर रहे हैं, घरों से तरबियत शुरू हो, फिर आ, स्कूलों के अंदर, फिर उनके इर्द गिर्द जो उनकी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वो भी सफिशेंट होनी चाहिए, जो उनकी फूड एंड न्यूट्रिशन है वो भी प्रॉपरली उनको मुहैया की जानी चाहिए, हाउसिंग फैसिलिटीज़ उनको मिलने चाहिए। सो वो कहते हैं सिर्फ एक सेक्टर पे काम करना ठीक नहीं, बल्कि मल्टी सेक्टर होना चाहिए। और अगर किसी ख़ानदान को आप बहसीत ख़ानदान खुशहाल कर देते हैं और उसकी जो बेसिक नीड्स हैं उनको मीट कर लेते हैं, तो आपके बच्चे भी बैलेंस शख्सियत बन सकते हैं। So concept of system strengthening in different field such as health and education. तो फिर उनकी जो बड़ी अप्रोच है वो ये है कि पूरे सिस्टम को ठीक करें, ख्वाह वो तालीम का सिस्टम है, ख्वाह वो शोबा सेहत का सिस्टम है और ख्वाह वो ख़ानदान है। तो आपने इन सिस्टम्स को बेहतर करना। सिस्टम पूरा बेहतर हो जाएगा तो लाजमी तौर पर हर बच्चे को अपनी अपनी जगह पर उसके हकूक़ मिल जाएंगे और वो आसानी से सारी चीज़ें हासिल कर सकेगा। अब अगला उन्होंने एक जो प्रमोट किया है वो है the ecological model. Young children and their families exist in an ecological system influenced by various layers of their environment from the proximal to the distal environment. हमने बात की थी ना एक थियरिस्ट की, जिन्होंने हमें ये कहा था कि बच्चों के सोशल सर्कल्स हैं, माइक्रो है, मैक्रो है, मीज़ो है, यानी सबसे पहले फैमिली, फिर हमसाए, फिर स्कूल, फिर कम्युनिटी, फिर पूरी दुनिया। तो तरह तरह की हमारी जो है वो सर्कल्स हैं। अब यूनिसेफ का ख्याल है, इनकी ये कैंपेन है, ये इदारा हमें ये कहता है कि हमें घर से लेकर जहाँ जहाँ हमारे बच्चे की एक्सेस है, जहाँ जहाँ हमारा बच्चा जाता है, हमें वो सारे एनवायरनमेंट को महफूज भी बनाना है और कोशिश करनी है कि एक सिस्टम जो है वो ऐसा बन जाए कि बच्चों को खुद से कहीं इस तरह की स्ट्रगल ना करनी पड़े, इस तरह की उनको जंग ना लड़नी पड़ जाए कि वो अपने हकूक़ हासिल करें, बल्कि ख़ुद ब खुद चीज़ें उनके लिए दुरुस्त हो जाएं। जैसे ख़ानदान मजबूत हो तो वो बच्चों को शुरू से केयर दे, फिर इदारे जो हैं वो कंसर्न्ड हो ताकि वहाँ पे बच्चों की बेहतरीन तरबियत हो सके, फिर हेल्थ फैसिलिटीज़ मजबूत हों, फिर उनके लिए अच्छे पार्क्स हों, सेहतमंद खेलें हों, फिर कम्युनिटी के अंदर उनकी अच्छे सोशल रिलेशंस हों, महफूज रिलेशंस हों।
तो फिर उनकी शख्सियत इंशाअल्लाह बेहतर बनेगी।